Aarambh के YouTube channel पे आपका एक बार फिर से स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे, है ना, बिंदास होंगे, ठीक है। बाकी सब बढ़िया चल रहा है? बढ़िया चल रहा है कि नहीं ये बताओ। तो बढ़िया चल रहा है बिल्कुल, है ना, बढ़िया चलते भी रहना चाहिए, है ना। चलिए, हम लोगों ने BSSC की सीरीज, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की है और आज का टॉपिक माशाअल्लाह सीरीज ही है, है ना। यानी कि आज का टॉपिक आपका श्रृंखला है और आज जो हम बात करेंगे वो BSSC में जितने भी प्रीवियस ईयर में सीरीज पूछे हुए हैं। देखो, अगर इंटर स्तरीय की बात करें तो भाई आपका ये दूसरा इंटर स्तरीय है ना, और पहले इंटर स्तरीय में आपके जितने भी हुए थे उसमें लगभग लगभग आपके साठ के आसपास क्वेश्चन है, ठीक है। तो भाई इसी को ध्यान देते हुए आज जो टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है सीरीज, यानी कि श्रृंखला, है ना। टॉपिक का नाम क्या है भाई? सीरीज। और सीरीज का मतलब क्या हो गया भाई? श्रृंखला, है ना। अब आपको मैंने सीरीज में बताया हुआ है ना, कुछ बेसिक चीजें जो कि मैंने आपको पहले ही बताई हुई है, आप सीरीज का वीडियो देख सकते हैं ना। भाई अगर देखना कि अगर कुछ इस टाइप का ग्रोथ रेट होगा तो समझना कि भाई कौन सा सीरीज होगा, या तो एडिशन होगा और या तो क्या होगा भाई, सब्ट्रैक्शन होगा। अगर कुछ के टाइप का ग्राफ होगा तो भाई या तो मल्टीप्लीकेशन होगा और या तो क्या होगा, डिवीजन होगा, है ना। यानी कि अगर ज्यादा ग्रोथ ना हो, अगर ज्यादा ग्रोथ ना हो तो भाई क्या होगा भाई, याद रखना वो एडिशन और सब्ट्रैक्शन बेस्ड होगा, है ना। और अगर कांस्टेंट लंबा ग्रोथ जाएगा तो भाई वो क्या हो जाएगा आपका मल्टीप्लीकेशन, और डिक्लाइन करेगा यानी कि घटेगा तो वो क्या हो जाएगा, डिवीजन हो जाएगा, है ना। इस पे हम लोगों ने पहले भी आप सीरीज का वीडियो एक बार जरूर से देख लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा, है ना। और वो जो सीरीज में उस पर जो जो कंसेप्ट दिया गया ना मेरे भाई, वो कंसेप्ट मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है, उस कंसेप्ट पे ध्यान देना है, ठीक है। चलिए तो फिर आज के सीरीज को स्टार्ट करते हुए और सीरीज के सबसे पहले क्वेश्चन की ओर रुख करते हुए चलते हैं आपके पहले क्वेश्चन के ऊपर, है ना। अब देखो क्या दिया गया समझिएगा, है ना। पहले क्या दिया गया भाई, तीन, छह, अठारह, बहत्तर और तीन सौ साठ, है ना। क्या दिया गया, तीन, छह, अठारह, बहत्तर, तीन सौ साठ। अगर ध्यान से देखो तो ऐसा लग रहा है ये कांस्टेंट स्पीड से ग्रोथ कर रहा है, बढ़ते ही चला जा रहा है, है ना। तो बढ़ते चला जा रहा है, इसका मतलब ये कौन सा सीरीज होगा भाई, मल्टीप्लीकेशन बेस्ड सीरीज होगा। कौन सा सीरीज होगा, मल्टीप्लीकेशन बेस्ड सीरीज होगा, ठीक है। यानी कि इस श्रृंखला में आपको क्या करना है, गुना करना है मेरे भाई। कैसे करना है देखेंगे। अब देखो ये कितना दिया गया, तीन, तीन के बाद क्या दिया गया, छह, यानी तीन में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, दो से। तीन में दो से मल्टीप्लाई किया क्या हो गया, छह। छह के बाद क्या दिया गया, अठारह, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तीन से, और छह इंटू तीन कितना हो गया, अठारह।
अठारह के बाद क्या दिया गया, बहत्तर, किससे मल्टीप्लाई करेंगे, चार से, है ना। तो पहले क्या हो गया भाई, गुना दो हो गया, फिर गुना तीन हो गया, गुना चार हो गया, और बहत्तर में यहां पर किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पांच से, है ना। तो बहत्तर इंटू पांच कितना हो गया, तीन सौ साठ। लॉजिक तो समझ में आ गया होगा। पहले किससे गुना किया गया, दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, तो पांच के बाद किससे गुना करेंगे भाई, छह से, है ना। अगर छह से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे भाई, इक्कीस सौ साठ। Option number D is the right answer, है ना। क्या आएगा, इक्कीस सौ साठ, option number D is the right answer. ठीक है, क्लियर है। बस देखो ग्रोथ कैसा हो रहा है ना, हम ग्रोथ के बेस पर आइडेंटिफाई करेंगे कि इस सीरीज में करना क्या है। तो सबसे ज्यादा ध्यान किस पे देना है भाई, ग्रोथ पे देना है ना। अगर ग्रोथ कांस्टेंट स्पीड से ग्रोथ होगा तो समझ जाना कि भाई वो सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा, है ना। क्या होगा, मल्टीप्लीकेशन होगा। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। देखो अठहत्तर, सत्तर, बहत्तर, इकसठ और छियासठ दिया गया है ना। अठहत्तर, सत्तर, बहत्तर, इकसठ और छियासठ, है ना। अब देखो अभी आपको मैंने बोला था कुछ अगर इस टाइप का होगा, घट रहा होगा, बढ़ रहा होगा, तो ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन होगा, क्योंकि ग्रोथ ज्यादा बढ़ नहीं रहा और ना ज्यादा घट रहा है। अब देखो इसमें ध्यान से देखना, समझने वाली बात है, ठीक है। तो देखिएगा इसमें क्या हो रहा है, सबसे पहले इसे समझिएगा ध्यान से, ठीक है। तो भाई अब देखा जाए तो ये अठहत्तर है और ये क्या हो गया, बहत्तर हो गया। तो अगर अल्टरनेट में देखा जाए तो भाई ये घट रहा है, कितने से घट रहा है, छह से घट रहा है। बहत्तर के बाद क्या दिया गया, छियासठ, कितने से घट रहा है, छह से घट रहा है, है ना। तो भाई अठहत्तर से अगर छह घट गया तो क्या हो गया, बहत्तर हो गया, और बहत्तर से छह घट गया तो मेरे भाई कितना हो गया, छियासठ हो गया, है ना। को ये तो सर समझ में आ गया, लेकिन इसका क्या लॉजिक है। देखिए अगर आप सत्तर से इकसठ की ओर जा रहे हैं तो ये क्या हो गया, माइनस नाइन, तो नेक्स्ट भी क्या हो जाएगा, माइनस नाइन, और इकसठ में से नौ घटा दें कितना आ जाएगा मेरे भाई, बावन, है ना। कितना आ जाएगा, बावन, ऑप्शन नंबर बी। समझ में आ गया। तो बस आपको दिमाग में रखना कि ग्रोथ कैसा हो रहा है, इसलिए मैं ग्राफ बना के आपको बता रहा हूं कि अगर ज्यादा का ग्रोथ ना हो तो समझ जाना या तो एडिशन या तो सब्ट्रैक्शन होगा, है ना। अगर ग्रोथ आपका कॉन्स्टेंटली क्या कर रहा हो, इंक्रीज कर रहा हो, या कॉन्स्टेंटली क्या कर रहा हो, डिक्रीज कर रहा हो, समझ जाना या तो मल्टीप्लीकेशन होगा और या तो क्या होगा, डिवीजन होगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तीन छह बारह चौबीस अड़तालीस, देखते के साथ क्या लग रहा है आपको, तीन छह बारह चौबीस अड़तालीस।
दुगना हो रहा है, है ना। तीन का दुगना कितना हो गया मेरे भाई, छः, छः का दुगना कितना हो गया बारह, बारह का दुगना कितना हो गया चौबीस, और चौबीस का दुगना क्या हो गया अड़तालीस। तो जो नेक्स्ट होगा वो भी तो दुगना होगा मेरे भाई, तो अड़तालीस इंटू दो कितना हो जाएगा छियानवे। Option number D is the right answer, है ना। देखिए सेम स्पीड से ग्रोथ हो रहा है, अगर सेम स्पीड से ग्रोथ होगा तो ऑब्वियसली सी बात है, मैंने आपको पहले ही बता के रखा है कि भाई या तो क्या होगा मल्टीप्लीकेशन होगा और या तो क्या होगा डिवीजन होगा, है ना। क्लियर है। चलिए देखो ये अल्फाबेट सीरीज है ना। मैंने आपको अल्फाबेट सीरीज में हमेशा बताया है, अगर आपको उसका पोजीशन याद रहेगा तो आप वो क्या करोगे, उसे इजीली सॉल्व कर लोगे। लेकिन पोजीशन क्या होना चाहिए मेरे भाई, याद होना चाहिए। अगर पोजीशन याद होगा तो वो इजीली क्या हो जाएगा, आपसे सॉल्व हो जाएगा। अब देखो ये सारा कंसेप्ट किसका होगा, पोजीशन का होगा। Y की वैल्यू कितनी होती है मेरे भाई, 25 होती है। W की वैल्यू कितनी होती है, 23 होती है। U की वैल्यू कितनी होती है, 21 होती है। और S की वैल्यू कितनी होती है, 19, है ना। 25, 23, 21 और क्या दिया गया, 19 दिया गया। अब देखो अगर 25 से 23 पे आते हैं ना मेरे भाई, तो भाई ये माइनस टू हो रहा है, ये भी क्या हो रहा है माइनस टू, ये भी क्या हो रहा है माइनस टू, तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस टू होगा। और माइनस टू होगा तो क्या हो गया भाई 17, और 17 किसकी वैल्यू हो जाएगी, Q की वैल्यू होगी, है ना। 17 किसकी वैल्यू हो जाएगी, Q की वैल्यू होगी, ठीक है। अब देखो E के बाद E से हमें F जाना है, ये 5 और ये 6 है, प्लस वन हो गया। F से H plus two हो गया, 6 2 8 प्लस तीन ग्यारह प्लस चार, तो Q के बाद क्या आएगा O, है ना। और Q के बाद O सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर D सॉल्व करने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। यहाँ B की वैल्यू कितनी होती है, 2 4 7 ग्यारह। देखिए पहले 2 बढ़ा, फिर कितना बढ़ा भाई 3, फिर कितना बढ़ा भाई 4, तो नेक्स्ट कितना बढ़ जाएगा भाई 5 बढ़ेगा, हाँ है ना। और 11 में 5 बढ़ेगा तो कितना आ जाएगा मेरे भाई 16 आ जाएगा, है ना। कितना आ जाएगा 16, और 16 किसकी वैल्यू होती है, P की, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। दिया गया 26, 38 और 50, है ना। देख के लग रहा है ज्यादा ग्रोथ तो बिल्कुल नहीं हो रहा। अगर ज्यादा ग्रोथ नहीं हो रहा तो भाई या तो क्या होगा एडिशन होगा और या तो क्या होगा सब्ट्रैक्शन होगा।
चलिए देखते हैं, 26 से 38 भाई बढ़ रहा है, कितने से बढ़ रहा है? 12 से। 38 से 50, ये भी कितने से बढ़ा भाई? 12 से। तो 50 के बाद भी जो बढ़ेगा वो किससे बढ़ेगा? 12 से बढ़ेगा, और 12 से बढ़ेगा तो कितना आ जाएगा भाई? 62। ऑप्शन में है, बिल्कुल है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी। बस ग्रोथ पे ध्यान देना, ये ग्रोथ कैसा हो रहा है, क्योंकि bihar ssc में कुछ ज्यादा लेंदी क्वेश्चन होगा, ठीक है। आपको बस इतना ही दिमाग लगाना है और ज्यादा बिल्कुल भी नहीं सोचना और ध्यान देना है बस, ठीक है, ग्रोथ पे। अगर ग्रोथ ज्यादा बढ़ रहा है तो समझ जाना मल्टीप्लीकेशन होगा, अगर ज्यादा नहीं बढ़ रहा होगा तो ऑब्वियसली सी बात क्या होगा, या तो एडिशन या तो सब्ट्रैक्शन, है ना। अब देखिए क्या दिया गया, 2 15 4 12 6 7, यही दिया गया ना। क्या दिया गया? 2 15 4 12 6 7। अब ध्यान से देखो, लग रहा है ज्यादा घट बढ़ नहीं रहा, तो भाई ये प्लस और माइनस का कंसेप्ट होगा। 2 से 4 प्लस टू हो गया मेरे भाई, 4 से 6 प्लस टू हो जाएगा, तो 6 प्लस 2 कितना हो जाएगा? 8, यानी कि पहला क्वेश्चन मार्क पर क्या आएगा? 8 आएगा, है ना। पहला मिल गया 8, यानी कि भाई सी और डी ऑप्शन तो आपका ऐसे ही कैंसिल हो गया, या तो 8 और 8 होगा या तो 8 और 0 होगा, है ना। अब देखो इस अल्टरनेट में देखें तो 15 से 12 माइनस तीन हुआ होगा, ये कितना हो गया? माइनस पांच हो गया, तो नेक्स्ट क्या होगा? माइनस सात हो जाएगा, तो 8 और 0 is the right answer. So option number B पे टिक कर दीजिए, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, है ना। तो क्या देखना आपको इसमें? अल्टरनेट देखना है, ठीक है, अल्टरनेट जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है, पीएमटी है, ओएस, एनओआर, एमएसक्यू, है ना। एक चीज मैंने आपको फिर से बोला कि जब जब अल्फाबेट सीरीज के क्वेश्चन आएंगे आपको सिर्फ और सिर्फ अगर पोजीशन याद रहेगा ना तो अल्फाबेट सीरीज के क्वेश्चन में किसी में भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। देखिए पी की वैल्यू कितनी हो गई? 16, 15, 14, 13, सबके सब एक एक से घट रहा है। 16 में से एक घटाइए कितना आ जाएगा? 15, 15 में से एक घटाइएगा 14, 14 में से एक घटाइए 13, 13 में से एक घटाइए 12, यानी पहला लेटर क्या आ जाएगा? एल। भाई एल तो सब में है, है ना। इसके बाद देखते हैं एम की वैल्यू कितनी होती है? 13, ओ की वैल्यू 15 ही होगी, यानी ये कितना हो गया भाई? प्लस टू हो गया, है ना, ठीक है। ऑब्वियसली यहां पे क्यू होना चाहिए, है ना। 15 प्लस 2 सत्रह, सत्रह प्लस दो उन्नीस, तो उन्नीस प्लस दो कितना हो जाएगा भाई इक्कीस। तो एल के बाद क्या आना चाहिए, यू आना चाहिए, है ना। यानी कि भाई ए और सी ऑप्शन का काम खत्म हो गया। टी से एस बीस और उन्नीस माइनस वन है, ये भी माइनस वन है, ये भी माइनस वन है, तो ये भी माइनस वन आएगा, यानी L U P is the right answer. So option number B is the right answer, option number B is the right answer. ठीक है, क्लियर है मेरे भाई? चलिए क्या कह रहा है देखो, इक्कीस नौ इक्कीस ग्यारह इक्कीस तेरह इक्कीस है ना भाई, ज्यादा ग्रोथ तो नहीं लग रहा, तो या तो एडिशन या तो सब्ट्रैक्शन होगा, है ना। अब देखो इक्कीस भाई ये तो पूरा कांस्टेंट चल रहा है, इक्कीस इक्कीस और फिर बाद में क्या है भाई इक्कीस, ये कांस्टेंट है। अब नौ से ग्यारह क्या हो गया भाई प्लस टू, ये भी क्या हो गया प्लस टू, तो नेक्स्ट जो आएगा वही प्लस टू होगा, और प्लस टू होकर क्या आ जाएगा पंद्रह आएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा मेरे भाई बी, है ना। नंबर से सॉल्व करने का सबसे आसान तरीका है ग्रोथ पे ध्यान दीजिए। अगर आपको ग्रोथ समझ में आ रहा है, ठीक है, तो आप ऐसे क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर ले सकते हैं, है ना। और इतना ही इजी क्वेश्चन आता है जिसे आप देखते के साथ क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। बस एक चीज याद रखना, प्रैक्टिस तगड़ी होनी चाहिए, है ना। जब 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 कोई भी चीज तगड़ी होती है ना तो मजा उतना ही आता है ना। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ प्रैक्टिस किए जा रहे हैं, ठीक है, एनालाइज करने, आपको प्रैक्टिस करते करते ये समझ में आ जाना चाहिए कि भाई ये कहाँ एडिशन हो जाए, है ना। अभी नहीं कि एक तरफ से बस क्वेश्चन बनाए जा रहे हैं बनाए जा रहे हैं, बनाते बनाते बस आपको ये एनालाइज कर लेना है ना कि भाई कहाँ पर हमें किस चीज का यूज कर लेना है। प्रैक्टिस का मतलब ये नहीं कि बस क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, उसके बाद दिमाग भी लगाना है उसमें। अगर ये सॉल्व हुआ तो इसका तरीका क्या है, है ना, एक तरफा नहीं, है ना, कि बस किए जा रहे किए जा रहे हैं, है ना। ज्यादा पढ़ भी लो ना तब भी दिक्कत हो जाती है, ठीक है। तो बस यही समझ लीजिएगा। चलिए क्या कहा गया देखिए, AC F H K M P R, है ना। तो एसी ये क्या हो रहा है प्लस टू हो रहा है, और यहां पे देखो क्या हुआ प्लस थ्री हो गया, फिर क्या हो गया मेरे भाई प्लस टू, फिर प्लस थ्री, फिर प्लस टू, फिर प्लस थ्री, फिर प्लस टू, तो फिर क्या होगा प्लस थ्री होगा, तो कहां से स्टार्ट होगा यू, और प्लस थ्री हो गया तो उसके बाद फिर तो क्या आएगा प्लस टू ही आएगा। Option number A is the right answer, है ना। Plus two plus three plus two plus three plus two plus three, है ना, इसी की सीरीज चल रही है, ठीक है।
चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। क्या कहा गया देखिए, A C B D F C G, है ना भाई। ए से बी देखिए प्लस वन का ग्रोथ हो रहा है, ये भी प्लस वन है, तो भाई नेक्स्ट भी क्या होगा, प्लस वन होगा, तो क्या आ जाएगा डी। सी से D same plus one, D से ई, ई से एफ, ई से एफ सब में देखिए प्लस वन का ही ग्रोथ है, G H D F H, option number B is the right answer, है ना। सब में भाई ग्रोथ कितने का हो रहा है इसमें, प्लस वन और प्लस वन का हो रहा है ना। तो ज्यादा दिमाग बिल्कुल भी नहीं लगाना है। अगर, अगर आपको पोजीशन पता होगा, याद होगा, तो फिर कोई दिक्कत अल्फाबेट सीरीज में नहीं आएगी, है ना। चलिए A B C P Q R D F S T U, है ना। अब देखो ए बी सी और डी एफ दिख रहा है, है ना, यानी ये काम क्या होगा, अल्टरनेट होगा। यहां पर देखिए क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है, तो फिर यहां भी प्लस वन होगा। स्टार्ट कहां से होगा, जी, और जो हो रहा है वो कंसेक्यूटिव जा रहा है, लगातार जा रहा है मेरे भाई। A B C D F plus one हो गया तो क्या हो जाएगा, जी एच आई कंसेक्यूटिव हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी, है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा मेरे भाई, बी। क्लियर है। देखिए दो तीन पांच नौ सत्रह है। अब बताओ ग्रोथ इसमें कैसा हो रहा है, कुछ ज्यादा तो नहीं बढ़ रहा, नॉर्मल ग्रोथ हो रहा है। तो नॉर्मल ग्रोथ हो रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, या तो एडिशन होगा और या तो क्या होगा, सब्ट्रैक्शन होगा, है ना। या तो क्या होगा, एडिशन होगा और या तो क्या होगा मेरे भाई, सब्ट्रैक्शन होगा। अब देखो ये क्या हो गया, प्लस वन हो गया, ये क्या हो गया, plus two, plus four, plus आठ, है ना, एक दो चार और आठ, है ना। तो भाई अब देखो ध्यान से देखो, एक दो चार आठ को देख के क्या लगता है, दुगना नहीं हो रहा है, ये दुगना हो रहा, ये भी दुगना हो रहा, ये भी दुगना हो रहा, तो नेक्स्ट भी क्या होगा, दुगना होगा, और दुगना होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस सोलह, कितना आ जाएगा भाई, सत्रह में अगर सोलह ऐड करेंगे तो तैंतीस, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी, है ना। अगर ग्रोथ पे ध्यान हो गया तो आपका सारा का सारा काम क्या हो जाएगा, इजिली सॉल्व हो जाएगा, है ना। ठीक है, क्लियर है। चलिए अब तो इस टाइप से कोई भी क्वेश्चन आएगा तो सॉल्व हो जाना चाहिए मेरे भाई, है ना। चलिए क्या दिया गया देखिए, सात बारह बाईस बयालीस और बिरासी, है ना।
देखो ग्रोथ कैसा हो रहा है सबसे पहले ये देख लो, तो ज्यादा तो ग्रोथ नहीं लग रहा होगा, ठीक है, ज्यादा ग्रोथ तो बिल्कुल नहीं हो रहा, इसका मतलब क्या हुआ होगा भाई, प्लस, ठीक है। चलिए देखो क्या हो रहा भाई, सात से बारह प्लस पांच प्लस दस प्लस क्या हो गया बीस, और फिर क्या हो गया चालीस, पांच दस बीस चालीस। देखो सब ये देखो दुगना हो रहा है, पांच का दुगना कितना हो गया दस, दस का दुगना बीस, बीस का दुगना चालीस, तो चालीस का दुगना कितना हो जाएगा अस्सी। इसको ऐड कर दीजिए कितना हो जाएगा one sixty two. Option number कौन सा हो जाएगा B. So one sixty two is the right answer. क्या आंसर हो जाएगा वन सिक्सटी टू, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। चार दस eighty two two forty four seven three zero, है ना, यही क्वेश्चन दिया गया। अब देखो इसे ध्यान से, क्या लग रहा है इसमें आपको, क्या किया गया है। पहले शुरुआत में क्या हुआ, धीरे धीरे बढ़ रहा, फिर अचानक से ग्रोथ बढ़ रहा है, मतलब समझ रहे हो ग्रोथ बढ़ रहा है, इसका मतलब मल्टीप्लीकेशन का तो खेल होगा, क्योंकि बिना मल्टीप्लीकेशन या खेल किए हुए ये क्वेश्चन नहीं हो सकता, क्योंकि ग्रोथ दो सौ चवालीस के बाद तीन सौ चवालीस नहीं है जो हम एडिशन की तरफ जाए, ग्रोथ क्या हो रहा है सात सौ तीस का हो रहा है। अब दो सौ चवालीस से जब सात सौ तीस जाएंगे तो भाई ये क्या हो जाएगा, देखिए तो, ठीक है, इंटू थ्री के आसपास आ रहा लग रहा बिल्कुल। तो भाई दो सौ चवालीस इंटू तीन कितना हो जाएगा भाई सात सौ बत्तीस, लेकिन दिया कितना गया भाई सात सौ तीस, मतलब क्या किया गया होगा माइनस टू, है ना। फिर देखो ये कितना दिया गया बिरासी, और फिर कितना दिया गया दो सौ चवालीस, मतलब मल्टीप्लीकेशन होगा, है ना, ठीक है। किससे मल्टीप्लाई करेंगे यहां भी इंटू थ्री माइनस टू, और यहां भी देख लो तो ध्यान से, तो इंटू थ्री माइनस टू ही हो रहा है, यानी कि ये जो सीरीज चल रही है वो किसकी चल रही है इंटू थ्री माइनस टू की, है ना। सीरीज किसकी चल रही है इंटू थ्री माइनस टू की। सेम चीज ये भी क्या हो जाएगा इंटू थ्री माइनस क्या हो जाएगा टू, और इंटू थ्री माइनस टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट हो जाएगा, है ना। क्या हो जाएगा ट्वेंटी एट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया मेरे भाई बी, है ना। क्लियर है। देखिए क्या दिया गया, ध्यान से देखो, दस हजार ग्यारह हजार, है ना, फिर ग्यारह हजार, फिर क्या हो जाएगा, ठीक है। ध्यान से देखिए सीरीज को, यहां देखो तो एक हजार बढ़ रहा है, यानी इसका प्लस दस परसेंट ग्रोथ है, और यहां पर क्या है माइनस दस परसेंट। सेम देख लीजिए यहां पर क्या हो जाएगा प्लस दस परसेंट, और यहां भी क्या हो जाएगा भाई माइनस दस परसेंट। तो अगले बार में क्या होगा, ग्रोथ होगा प्लस होगा, क्योंकि पहले क्या हो रहा भाई प्लस, फिर क्या हो गया माइनस, फिर प्लस, फिर क्या हो गया माइनस, तो नेक्स्ट में क्या होगा प्लस दस परसेंट का ग्रोथ आएगा, है ना। और इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा नौ सौ नौ सौ अस्सी दशमलव एक, है ना। इसमें नौ सौ अस्सी दशमलव एक ऐड कर दीजिए, एक आठ सत्रह, तो दस हजार सात सौ इक्यासी दशमलव एक is the right answer. So option number C is the right answer, है ना। तो क्या हो जाएगा option number C is the right answer. Growth plus ten minus ten, plus ten percent minus ten percent, plus ten percent minus ten percent, है ना। तो ग्रोथ यूं ही हो रहा है। चार आठ अट्ठाईस अस्सी दो सौ चौवालीस, है ना। देखिए ध्यान से, अस्सी से दो सौ चौवालीस कैसे जा रहा है, अचानक से ग्रोथ फिर बढ़ने लगा, ग्रोथ बढ़ने लगा तो अब ऐसी सी बात है मल्टीप्लीकेशन है, तो भाई अस्सी से दो सौ चौवालीस क्या हो जाएगा, इंटू थ्री प्लस फोर, ये क्या हो जाएगा इंटू थ्री माइनस फोर, फिर ये क्या हो जाएगा इंटू थ्री प्लस फोर, और फिर से ये क्या हो जाएगा इंटू थ्री माइनस फोर। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा इंटू थ्री माइनस फोर आएगा, हाँ या ना, ठीक है। दो सौ चौवालीस इंटू तीन कितना हो जाएगा सात सौ बत्तीस माइनस चार, सात सौ अट्ठाईस is the right answer. The right answer is seven two eight, seven two eight, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। एक सौ पैंसठ, पंचानवे, दो सौ पचपन, दो सौ पचासी और क्या दिया गया है आपका तीन सौ पैंतालीस, है ना, यही दिया गया है। देखिए सिंपल सी बात है, समझिएगा। एक सौ पैंसठ है, एक सौ पंचानवे, देख के क्या लग रहा है भाई ये तो ग्रोथ हो रहा है क्योंकि ज्यादा नहीं बढ़ रहा है, प्लस तीस, ये क्या हो गया भाई प्लस साठ, फिर ये क्या हो गया प्लस तीस, और फिर ये क्या हो गया भाई प्लस साठ। तो जो नेक्स्ट होगा वो क्या हो जाएगा प्लस तीस होगा, और प्लस तीस होगा तो भाई कितना आ जाएगा three seventy five. Option number A is the right answer. देखो जब भी कम ग्रोथ हो तो समझ जाना है कि या तो क्या होगा प्लस और या तो क्या होगा माइनस होगा, है ना। या तो क्या होगा प्लस और या तो क्या होगा माइनस होगा, है ना। चलिए देखो कह रहा भाई अक्षर की कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्या है भाई, क्रमवार है, ठीक है। टोटल कितने टर्म है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, है ना। तो या तो छह के टर्म में डिवाइड करो या तो चार के टर्म में डिवाइड करो, ठीक है। जब भी लार्जर नंबर ऑफ टर्म हो तो लार्जर की तरफ ही भाग जाओ, है ना। तो भाई देखो क्या हो रहा है, छह हो गया और ये छह हो गया, ए बी ए बी, ऐसा नहीं रहा ए बी ए बी की सीरीज बनेगी, A B A B A B A B A B A B, तो यानी कि A double B A B option number है कौन सा मेरे भाई, बी, बी के साथ चार में भी डिवाइड कर लेते तब भी बन जाती है, है ना, क्योंकि ये तो ए बी ए बी की सीरीज चल रही है, ठीक है। अब देखिए यहां पर टोटल नंबर सीरीज कितनी दी गई है भाई, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, चार चार कर लो इसे, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है ना, M O P N M O P N M O P N की सीरीज चलेगी, है ना। M O P N M O P N already है ये, एम ओ पी एन है ना, ठीक है। चलिए कह रहे इस श्रृंखला का अगला पद क्या होगा, बी एम ओ, ठीक है। क्या है भाई, B M O E O Q H Q S. भाई बी की वैल्यू कितनी होती है, दो पांच, दो प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन के, है ना। तो के से देखो एक ऑप्शन है तो ए तो रहेगा ही, लेकिन इनमें से कोई नहीं भी है तो चेक करना पड़ेगा। प्लस टू प्लस टू और प्लस टू हो गया तो क्या हो जाएगा, एस। सेम यहाँ plus two plus two plus two, option number कौन सा हो जाएगा, ए के एस यू, है ना। सारी के सारी सीरीज किसकी होती है, प्लस टू प्लस टू की होती है, ठीक है। क्लियर है। बस इसका देखो पोजीशन याद रहना चाहिए। अब सोचिएगा कि लिख के करेंगे तो फिर से कह रहा हूं भाई, भाई लिखने में समय बहुत ज्यादा लगेगा। अब इसे ध्यान से देखो क्या दिया गया है, एडवेंचर है, एडवेंचर के बाद क्या हो गया भाई, डिवेंचर हो गया। यहां से यहां जाने के क्रम में ए मेरा क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया। फिर डिवेंचर से यहां जाने के क्रम में मेरा ई क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, ठीक है। और फिर यहां से यहां जाने के क्रम में क्या हो जाना चाहिए भाई, पहला लेटर, यहां से पहला लेटर एलिमिनेट हुआ पहले वाले में, दूसरे वाले में लास्ट लेटर एलिमिनेट हुआ, फिर तीसरे वाले में क्या हुआ भाई, पहला लेटर एलिमिनेट हो जाएगा और डी हट जाएगा तो क्या हो जाएगा, V N T U R, option number A.
ठीक है, फिर नेक्स्ट नंबर जाने में क्या होगा, लास्ट लेटर एलिमिनेट होगा, तो लास्ट लेटर कौन सा हो जाएगा, आर एलिमिनेट हो जाएगा आपका। ठीक है, क्लियर है? देख के समझ में आ जाना चाहिए क्या हो रहा है। एक दो छः चार चौबीस एक सौ बीस, है ना, एक दो छः चार एक सौ बीस, है ना। क्या हो गया, into two into three into four into five, तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, इंटू सिक्स, है ना। ग्रोथ पे ध्यान दीजिए, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः, है ना, तो एक सौ बीस इंटू छः कितना आ जाएगा, सात सौ बीस। आंसर भी क्या हो जाएगा आपका, option number C is the right answer. Option number C जो होगा वो आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, है ना। अगर ग्रोथ पता रहेगा तो क्वेश्चन तुरंत सॉल्व हो जाएगा, समय नहीं लगेगा। ये अल्फाबेट सीरीज है आपको, है ना, A N B O C P D Q, है ना। ए से बी कितना बढ़ रहा भाई, एक से बढ़ रहा, ये भी एक से, ये भी एक से, तो ये भी एक से ई हो जाएगा। एन से ओ, ये भी प्लस वन, ये भी plus one, plus one, plus one. E R is the right answer, option number B is the right answer, है ना। तो ऐसे में बस देखो अल्फाबेट सीरीज में पोजीशन याद होनी चाहिए, नंबर सीरीज में ग्रोथ पता होना चाहिए। कुछ ऐसे ट्रिक है जो आपको बताया कि भाई वीडियो एक बार जरूर से देख लो नंबर सीरीज का, बहुत फायदेमंद रहेगा, है ना। चलिए सात पच्चीस इकसठ और कितना दिया गया, एक सौ इक्यासी, है ना। क्या दिया गया भाई, सात पच्चीस, ठीक है, और क्या दिया गया भाई इकसठ, और क्या दिया गया एक सौ इक्यासी, है ना। अब इसमें ध्यान से देख रहे हो क्या लग रहा है, क्या किया गया होगा, ग्रोथ को ध्यान से देखो, सात पच्चीस इकसठ और क्या है मेरे भाई एक सौ इक्यासी है, है ना। चलिए देखिए, अगर इसकी बात करें तो भाई कितना होगा, प्लस अठारह होगा, ये कितना हो गया भाई प्लस छत्तीस, और ये कितना हो गया प्लस साठ, है ना। अठारह छत्तीस और क्या हो गया साठ हो गया, ठीक है। अब देखो कुछ को समझ में आ गया होगा, पहले कितना बढ़ा भाई अठारह बढ़ा, फिर कितना बढ़ा भाई चौबीस बढ़ा, यानी जो ये जो ग्रोथ है वो कितने का हो जाएगा, छह छह का ग्रोथ होगा। तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा भाई तीस होगा, और साठ और तीस कितना हो जाएगा नब्बे होगा, यहां तीस का आ जाएगा, तो एक सौ इक्कीस और नब्बे कितने हो जाएंगे मेरे भाई दो सौ ग्यारह। सो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा बी, है ना, ठीक है। चलिए C three E five G seven I nine, है ना। ये तो देख के पता चल गया होगा। तीन पाँच सात नौ है, दो दो से बढ़ रहा है, तो नेक्स्ट ग्यारह आएगा, और ग्यारह करके देखो एक ही ऑप्शन में है, के ग्यारह और एम तेरह, इतना दिमाग लगाना ही नहीं है। तीन पाँच सात नौ, नौ के बाद क्या आ जाएगा ग्यारह, और ग्यारह के बाद क्या आएगा तेरह, है ना। चलिए एक सौ अंठानवे, दो सौ दो, है ना, दो सौ ग्यारह और क्या है दो सौ सत्ताईस है। ज्यादा ग्रोथ नहीं है, है ना, बढ़ रहा है और क्या हो रहा है भाई, घट भी रहा है, नहीं घट नहीं रहा, बढ़ ही रहा है सिर्फ। तो भाई ये कितने से बढ़ा मेरे भाई, प्लस चार प्लस नौ और ये प्लस सोलह। चार नौ सोलह को देखने के बाद सबसे पहली फीलिंग आती है किसकी, स्क्वायर की। किसकी फीलिंग आती है, स्क्वायर की, है ना। दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, तो नेक्स्ट किसका स्क्वायर होगा मेरे भाई, पांच का स्क्वायर होगा, और पांच का स्क्वायर होगा तो कितना आ जाएगा मेरे भाई, पच्चीस ऐड कर देना है। सत्ताईस में पच्चीस ऐड करेंगे कितना आ जाएगा भाई, दो सौ बावन। Option number B is the right answer, है ना। कुछ क्वेश्चन में तो देखते के साथ समझ में आ जाएगा कि भाई करना क्या है, ठीक है, क्लियर है। चलिए देखो, जब भी अगर कोई भी स्टेप का क्वेश्चन है, मैंने क्या बोला, सबसे पहले टोटल नंबर ऑफ टर्म क्या करो भाई, काउंट कर लो, है ना, कितने आ रहे देख लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह है तो अब सी बात है छः छः के टर्म में डिवाइड करोगे तो चार दो छः, ठीक है, छः, यही है। क्या हो रहा है आप देखो ध्यान से, है ना। अगर ऑप्शन से आ रहे हैं तो सारे ऑप्शन है भाई, ए बी सी डी सब ऑप्शन में है, ठीक है। तो देखो इसकी जो सीरीज बन रही है वो क्या बन रही है, सी बी सी डी ए, है ना, सी बी सी डी क्या है, ए है, है ना, ठीक है। तो डी के बाद भाई एक तरह से मान सकते हैं कि ए आना चाहिए, है ना, और फिर जो होगा ये ए यहाँ पर जो लास्ट में होगा वो क्या होगा, पहले चला जाएगा, ठीक है। तो लास्ट वाला टर्म जो होना चाहिए वो क्या होना चाहिए भाई, सी होना चाहिए फिर उस हिसाब से, यानी इसे हम क्लॉकवाइज रोटेशन का नाम दे सकते हैं या नहीं दे सकते, या फिर इसे हम क्या सकते हैं, देखो A C B A double A double B, यहां पर क्या हो गया फिर C B C D A, है ना, ए बी ए हो गया, ए डी ए, तो यहां पर अगर मान लीजिए भाई ए से स्टार्ट करते हैं तो क्या हो जाएगा, A C D B D A C B C, ठीक है, फिर ये क्या हो जाएगा, सी बी सी के बाद क्या हो जाएगा, डी ए बी, है ना। चलिए ठीक है, फिर यहां पर क्या हो जाएगा, ए डी ए बी, फिर यहां पर क्या हो जाएगा, A C D B D A, यही रिपीट कर जाएगा, है ना। A C D B D A, यहां भी देखिए A C D B D A C B C D A B, alternate काम कर रहा है रिपीटेड सीरीज को, यही तो कहते हैं। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा मेरे भाई, सी हो जाएगा, है ना। कह रहा देखो दो ढाई, ठीक है, देखो इसको कुछ मत करो, जब भी कोई भी स्टेप सबसे पहले फ्रैक्शन ब्रेक कर लो। दो, इसे क्या लिख सकते हैं भाई, पांच बट्टा दो, और उसे क्या लिख सकते हैं, पच्चीस बट्टा आठ। दो है, ये पांच बट्टा दो है और ये क्या है, पच्चीस बट्टा आठ है। पांच बट्टा दो से देखो पच्चीस बट्टा आठ कैसे आ सकता है, जब हम पांच बट्टा चार से गुना करेंगे, है ना, और यहां भी किससे मल्टीप्लाई करेंगे भाई, पांच बट्टा चार से, तो भाई यहां भी किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पांच बट्टा चार से, तो कितना आएगा, एक सौ पच्चीस बट्टा कितना आ जाएगा, बत्तीस आएगा, हाँ है ना, बत्तीस एक ही ऑप्शन में तो दिख रहा है, सोचने की जरूरत है क्या। ग्रोथ देख लो, ग्रोथ बढ़ रहा है, मतलब अब यहां पर बट्टे फ्रैक्शन का है तो फ्रैक्शन से ही क्या किया गया होगा, मल्टीप्लाई किया गया होगा, सिंपल सी बात है, है ना। चलिए सौ निन्यानवे पॉइंट फाइव, अंठानवे पॉइंट पाँच, देखो ज्यादा तो नहीं ग्रोथ डिक्लाइन कर रहा है, यानी प्लस और माइनस वाला ही कंसेप्ट होगा, है ना। किसका कंसेप्ट होगा, प्लस और माइनस वाला ही होगा। ये कितने से घट रहा है, पॉइंट फाइव, वन, ठीक है, फिर ये कितना हो गया, वन पॉइंट फाइव, है ना, ये फिर कितने से हो गया भाई, वन पॉइंट फाइव, ये क्या हो गया टू, फिर ये टू पॉइंट फाइव, फिर ये कितना हो गया थ्री, तो नेक्स्ट कितना घटेगा, थ्री पॉइंट फाइव होगा, तो एटी सिक्स आ जाएगा। Option number A is the right answer. जब भी देखो ज्यादा का ग्रोथ ना हो, मतलब या तो समझ जाना भाई क्या होगा एडिशन, और या तो क्या होगा सब्ट्रैक्शन। घट रहा है तो सब्ट्रैक्शन, बढ़ रहा होगा तो एडिशन, है ना। सेम जब भी कोई भी चीज फ्रैक्शन में हो आप वही काम कीजिएगा। दो ब्रेक कीजिए, पांच बट्टा दो, ये क्या हो गया भाई दस बट्टा तीन, है ना, पांच बट्टा दो, और ये कितना हो गया भाई दस बट्टा तीन है। अब बताइए सिंपल सा बात है भाई, पांच बट्टा दो से भाई दस बट्टा तीन कैसे आ सकता है, ठीक है, तो भाई पांच बट्टा दो से दस बट्टा तीन कैसे आएगा, जब इसमें हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, चार बाई तीन से।
और यहां तो ऑब्वियसली अपने पहले भी क्वेश्चन में किया, किससे गुना किया भाई, पांच बाई चार से, तो पांच चार, तो भाई यहां किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तीन से, और चार तीन दो, तो तीन बट्टा दो से मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा मेरे भाई, पांच आ जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी। ब्रेक कर दो, जब भी फ्रैक्शन में कोई भी सीरीज हो सबसे पहला काम करना आपको फ्रैक्शन को ब्रेक कर देना, फिर कैसे आएगा ये देख लेना, ठीक है, इजी हो जाएगा फिर, है ना, क्लियर है। चलिए इकहत्तर इक्यासी देखो क्या लग रहा है, ग्रोथ देख के बताओ, एडिशन सब्ट्रैक्शन ही तो होगा, ये कुछ और भी है, वही लग रहा है। इकहत्तर से चौहत्तर प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, है ना, ये क्या हो रहा है, माइनस फोर, ये भी क्या हो जाएगा माइनस फोर, ये क्या हो जाएगा माइनस फोर, और यहां पे जब प्लस थ्री करेंगे तो क्या आ जाएगा भाई, eighty three is the right answer होगा। चलिए जाइए एट्टी थ्री के साथ, है ना, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जीरो एक तीन छह सात नौ बारह तेरह पंद्रह अठारह, है ना, जीरो एक तीन, है ना, छह सात नौ बारह, देखो ज्यादा ग्रोथ तो नहीं लगा, तो प्लस और एडिशन वाला मल्टीप्लीकेशन वाला कोई कंसेप्ट तो लगेगा नहीं। ये क्या हो रहा है देखो, प्लस वन, फिर ये क्या हो गया प्लस टू प्लस थ्री, फिर ये भी क्या हो गया मेरे भाई plus one plus two plus three. Logic तो समझ में आ गया होगा, एक दो तीन, फिर से एक दो तीन, फिर से एक दो तीन है यहाँ पे, plus one plus two plus three, फिर क्या हो जाएगा प्लस वन, और प्लस वन होगा तो कितना आ जाएगा भाई उन्नीस, है ना। ग्रोथ पे ध्यान दीजिए, नंबर सीरीज में हमेशा याद रखिएगा ग्रोथ पे ध्यान दीजिएगा तभी ये क्वेश्चन सॉल्व होगा, है ना। चलिए छह चौबीस साठ एक सौ बीस, है ना, ये क्वेश्चन देखिए आपको इस टाइप के क्वेश्चन मैंने करवाए हुए भी है। इससे मैं क्या लिख सकता हूं, दो का क्यू माइनस दो, इसे क्या लिखेंगे तीन का क्यू माइनस तीन, ये चार का क्यू माइनस चार, पांच का क्यू माइनस पांच, है ना, दो का क्यू माइनस दो, तीन का क्यू माइनस तीन, चार का क्यू माइनस चार, पांच का क्यू माइनस पांच, तो छह का क्यू माइनस कितना हो जाएगा छह, ऑप्शन सी, है ना। ये सब क्वेश्चन तो देखते के साथ आपका सॉल्व हो जाना चाहिए, ठीक है।
चलिए कहा जा रहा भाई नौ बहत्तर दो सौ तैतालीस है ना, नौ बहत्तर और क्या है भाई दो सौ तैतालीस है। कहा जा रहा है कि भाई इसका नेक्स्ट क्या होगा, क्या लगता है आपको क्या होगा, दिमाग लगाइए। ये थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन इसमें डाला गया है, ठीक है। नौ है, बहत्तर है और दो सौ तैतालीस है। देखो नौ है मेरे भाई, इसका एडिशन भी कितना आ रहा है नौ, और इसका एडिशन भी कितना है नौ, यानी सबका एडिशन जो होगा वो क्या आएगा, नौ आएगा। ऑप्शन में देखो एक ही ऑप्शन है, कौन सा, ग्यारह सौ बावन, जिसका सम कितना आएगा नौ आएगा, है ना, जिसका सम कितना आएगा नौ आएगा, ठीक है, जिसका सम कितना आएगा भाई नौ आएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा हो गया ग्यारह सौ बावन। ये तो देखते के साथ बन जाना चाहिए। एक आठ सत्ताईस चौसठ और एक सौ पच्चीस दिया गया है ना। तो देखिए ये एक का क्यूब हो गया, ये दो का क्यूब, ये तीन का क्यूब, चार पाँच छः का क्यूब कितना हो जाएगा दो सौ सोलह। चलिए R B Q X H position याद रहेगा, तुरंत खेला हो जाएगा ये। अट्ठारह माइनस वन, ये भी माइनस वन है और ये भी माइनस वन है। बी से X plus two plus two plus two है ना, ई से एच प्लस थ्री, ठीक है, फिर ये क्या हो जाएगा प्लस टू, ठीक है ना। तो पहले ई की वैल्यू कितनी हो गई पांच, ठीक है, और एच की वैल्यू कितनी हो गई भाई आठ, तो पांच प्लस तीन कितने हो जाएंगे आठ हो जाएंगे, है ना, ठीक है। यहां मेरे भाई आपका एफ होगा, छह से प्लस दो हो गया है ना। देखिए लास्ट वाले में क्या कीजिए, इसको एफ कर दीजिए ना, तो छह प्लस दो आठ प्लस दो, और फिर ये भी क्या हो जाएगा प्लस टू।
ठीक है, चलिए बढ़ा जाए अगले क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर आठ, तेरह, इक्कीस, बत्तीस, सैतालीस, तिरसठ, कह रहा है इसमें कौन सी संख्या गलत है। सेम चीज याद रखना, ग्रोथ देखो, ग्रोथ क्या है, तो ग्रोथ ज्यादा का तो नहीं है। अगर ज्यादा का ग्रोथ नहीं है तो ऑब्वियसली सी बात है भाई क्या होगा, प्लस माइनस, है ना। अब देखो अगर प्लस और माइनस की बात करते हैं तो भाई क्या होगा, यहां पर प्लस पांच, ये क्या हो जाएगा प्लस आठ, प्लस ग्यारह, ठीक है, और ये क्या हो गया पंद्रह, ये कितना हो गया बीस, और ये कितना हो जाएगा सैंतालीस और आपका तिरसठ, है ना, सोलह, बिल्कुल। अब आपको लग गया होगा कि भाई कौन सा गलत है, है ना। सब में तीन तीन का ग्रोथ है, लेकिन ग्यारह के बाद सीधे क्या हो गया पंद्रह। अगर ये चौदह होता यहां पर तो यह क्या हो जाता मेरे भाई, यहां सत्रह का भी तो ग्रोथ हो जाता, ये एक कम होता तो ये एक बढ़ जाता। यानी गलत कौन सा है, ये पंद्रह ऐड करने के बाद ना सैंतालीस is the right answer, सैंतालीस होगा वो क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, है ना। Z W T Q N है ना भाई, छब्बीस, ये तेईस, बीस, सत्रह, चौदह, माइनस तीन, माइनस तीन, सारे माइनस तीन हो रहे, चौदह में से तीन घटाएंगे कितना आ जाएगा ग्यारह, माइनस तीन एक की, ठीक है, क्लियर। अब तो इस टाइप से कोई भी क्वेश्चन आएंगे तो सॉल्व हो जाने चाहिए। चलिए पचास, छियासठ, एक सौ छियालीस और इकहत्तर, है ना। देखिए अंतर निकालो, ग्रोथ के हिसाब से तो लग रहा है पहले प्लस सोलह, ये कितना हो गया अस्सी, फिर ये कितना हो गया प्लस पच्चीस, है ना।
देखो यहां क्या हो गया, इंटू पांच, सोलह पंचासी, तो भाई इंटू पांच अगर यहां भी करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ पच्चीस आएगा, हाँ या ना। एक क्वेश्चन देखिए आपको क्या किया गया होगा भाई, प्लस वन इंटू वन का स्क्वायर प्लस टू इंटू टू का स्क्वायर, तो एक सौ इकहत्तर में अगर एक सौ पच्चीस ऐड करेंगे कितना आ जाएगा मेरे भाई, ठीक है, two nine six is the right answer, बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी। सोलह पंचासी पच्चीस इंटू पांच कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस, ठीक है। तीन छः छः आठ दस ग्यारह पंद्रह, है ना, सेम वही बात, ग्रोथ ज़्यादा बिल्कुल नहीं है, और ग्रोथ नहीं है तो वैसे सी बात क्या होगा, एडिशन या सब्ट्रैक्शन, ठीक है। देखो अल्टरनेट देख लो, प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच, ये क्या हो गया भाई, plus two plus three plus four, option A, है ना, क्लियर है। चलिए ग्रोथ देख के समझ में आ जाना चाहिए। J B X Y D B X, छब्बीस पच्चीस चौबीस, एक एक घट रहा है कि नहीं, तो भाई चौबीस से घटेगा तो यहां पर क्या आ जाएगा, डब्ल्यू आ जाएगा। बी डी एफ दो चार छह, दो दो बढ़ रहा है, तो डब्ल्यू के बाद क्या आ जाएगा, एच, और डब्ल्यू एच एक ही ऑप्शन में दिख रहा है तो ऑप्शन नंबर डी के साथ चले जाइए, लास्ट का आर ही आएगा, फिर ये भी दो दो से घटेगा, चौबीस बाईस बीस अठारह, बिल्कुल W H R is the right answer, वो तुम देखते के साथ पहले बोल सकते हैं, है ना। चलिए चार सत्रह अठारह चौवन और दो सौ उन्नीस, है ना, क्या भाई चार सत्रह अठारह चौवन और क्या है भाई दो सौ उन्नीस है ना। देखो ये ग्रोथ थोड़ा बढ़ रहा है, और वैसे सी बात है जब ग्रोथ थोड़ा सा बढ़ेगा तो क्या किया जा रहा होगा, मल्टीप्लाई तो किया जा रहा होगा। चौवन और ये क्या है भाई दो सौ उन्नीस, आपको किसको चुनना भाई, गलत संख्या को चुनना, ठीक है। तो चौवन से दो सौ उन्नीस हम कैसे जा सकते हैं, ठीक है। चौवन में अगर हम चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई दो सौ सोलह प्लस कितना आ जाएगा, तीन आएगा, हाँ या ना, है ना। तो भाई चौवन इंटू चार कितना हो जाएगा, दो सौ सोलह, और प्लस तीन कितना हो जाएंगे भाई, दो सौ उन्नीस हो गया, ठीक है।
अब देखिए भाई यहां पर 18 है और ये क्या है, 54 है। अगर यहां पर कर रहे हैं तो इंटू वन प्लस थ्री हो रहा है, तो इस हिसाब से भाई इंटू टू प्लस थ्री होना चाहिए, तो सात इंटू दो चौदह प्लस तीन सत्रह होना चाहिए, तो भाई 18 ही गलत है ना, तभी तो अगर ये 17 हो जाएगा तो 4 7 17 54, तो ये भी देखिए इंटू तीन प्लस तीन हो जाता है कि नहीं हो जाता। ठीक है, समझ में आ गई बात। चलिए, तो गलत कौन सा है इसमें, 18। टोटल नंबर ऑफ टर्म इसमें काउंट कीजिए सबसे पहले, 16 होंगे, 4 4 4, ए बी सी बी, क्योंकि ऑप्शन में 3 सी है तो सी के साथ चले जाइए, ए बी सी बी है ना। फिर क्या हो जाएगा, बी सी ए सी है ना। भाई यहां पे जो दो टर्म है वो रिपीट कर रहा है, सेकेंड और फोर्थ, यहां भी देखो सेकेंड और फोर्थ क्या रिपीट हो रहा है, तो यहाँ ए आ जाएगा, सेकेंड और फोर्थ यहाँ पर रिपीट हो जाएगा तो यहाँ पे सी आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो यही सेम चीज तो रिपीट कर रहा है, तो सी ए सी ए सी, सी ए है ना, सी ए सी यही होना चाहिए, option number C, option number A sorry, C A C A C, क्योंकि देखो इसमें सेकेंड और फोर्थ टर्म क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, है ना जी बिल्कुल। चलिए गलत तो देख के पता चल गया होगा, सारे स्क्वायर हैं, ये 3 का स्क्वायर, ये 5 का, ये 9 का, ये 11, तो ये 7 का स्क्वायर होना चाहिए था। 48 गलत है। अंठानवे बहत्तर बावन बत्तीस आठ अठारह, ठीक है, क्या बताना है इसमें से, गलत आपको बताना है, है ना। क्या लगता है गलत कौन सा होगा? चलिए देखिए, ज्यादा ग्रोथ नहीं है इसलिए अंतर निकालते हैं सबसे पहले। 10 14 20 20 और 26, यही आएगा ना। अगर देखा जाए तो अगर यहां पर बी चौदह के बाद अगर 20 का अंतर नहीं होता, 18 का अंतर होता तो काम बन जाता, क्योंकि चार चार का ये ग्रोथ हो जाता फिर, है ना। तो गलत कौन सा भाई, 52 गलत है, है ना। तो भाई ऑप्शन नंबर बी के साथ चले जाना आपको, किसके साथ चले जाना, ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए संतावन चौवन है ना, एक्स 108 135 कहा जा रहा है इसमें एक्स की वैल्यू क्या होगी, ठीक है।
यहाँ पे भाई जीरो कॉमा सत्ताईस है, है ना, यहाँ के बीच का अंतर भाई सत्ताईस होगा, ये भी सत्ताईस हो जाएगा। अगर यह सत्ताईस ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस, इक्यासी, है ना, कितना हो जाएगा मेरे भाई इक्यासी। सारे कितने के अंतर है, सत्ताईस सत्ताईस के अंतर है। ग्रोथ देख लो, सिंपल सा ग्रोथ है। ए सी एफ जे ओ, ए की वैल्यू एक, सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी तीन, एफ की वैल्यू कितनी हो गई छः, जे की वैल्यू कितनी हो गई दस। पहले कितना बढ़ रहा है भाई देखो, एक तीन छः दस पंद्रह, है ना। पहले कितना बढ़ा भाई दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, तो नेक्स्ट कितना आ जाएगा छः, और पंद्रह और छः कितना हो जाएगा इक्कीस, और इक्कीस किसकी वैल्यू होगी भाई, यू की। Option number B is the right answer, है ना। चलिए दो आठ छब्बीस, ठीक है, into three plus two, into three plus two, ये भी हो जाएगा मेरा भाई, लॉजिक समझ में आ गया होगा। इंटू थ्री प्लस टू अस्सी। ग्रोथ देखिए जैसे ही ज्यादा दो, देखो जब तीन चार हो तो बस ज्यादा ध्यान नहीं देने देना, है ना। चलिए तीन सात पंद्रह तिरसठ एक सौ सत्ताईस, ध्यान से देखोगे तो इंटू टू प्लस वन की श्रृंखला आ जाएगी, हाँ है ना, है ना। तिरसठ एक सौ सत्ताईस दुगना हो रहा है प्लस वन, ये भी देखिए into two plus one, D is the right answer, है ना। ग्यारह तेरह बीस पंद्रह सत्रह बीस बीस, देखो हर तीसरे लाइन पे बीस आ रहा है, हाँ है ना। देखिए ग्यारह से पंद्रह प्लस फोर, ये भी प्लस फोर है, ये भी प्लस फोर होगा, तो उन्नीस के बाद क्या आ जाएगा इक्कीस, और लास्ट में तो बीस रहना ही है, ठीक है, क्लियर है। चलिए तीन सात तेईस पंचानवे है ना, क्या दिया जा रहा भाई, तीन सात तेईस पंचानवे है ना।
<clears throat> देख के कुछ लग रहा है, सीरीज तो मल्टीप्लिकेशन बेस्ड ही होगा। ये देखिए इंटू चार प्लस तीन इंटू तीन प्लस दो इंटू टू प्लस वन, दो तीन चार, तो इंटू क्या हो जाएगा, पाँच प्लस चार होगा, हाँ है ना, ठीक है। तो पंचानवे इंटू पाँच चार सौ पचहत्तर प्लस चार चार सौ उनासी is the right answer, that is four seventy nine is the right answer, ठीक है। देखिए सेम, देखिए ग्रोथ ज्यादा है नहीं, तो प्लस और minus, minus minus one minus one minus one, तो माइनस वन क्या हो जाएगा, fourteen. Option number B is the right answer, है ना। चलिए देख लो, एक दो नौ चार पच्चीस। अगर देखो होता क्या है ना, ये सारा खेल किसका है, बस हमने क्या बोला, आप सॉल्व करते रहो, प्रैक्टिस करते रहो और बीच में एनालाइज करते रहो। एक नौ पच्चीस, ये समझ में आ रहा है कि भाई ये तो स्क्वायर है, भाई ये किसका स्क्वायर है, पांच का स्क्वायर है, ये तीन का स्क्वायर है और ये एक का स्क्वायर है। एक तीन पांच, तो नेक्स्ट क्या हो जाएगा, सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा। को सर दो चार छह लॉजिक ही अल्टरनेट चल रहा है, ये कहता बस आप जैसे ही इतने क्वेश्चन में एनालाइज करना सीख गए ना तो आपका काम हो जाएगा, है ना। आप अगर नहीं सीख रहे हैं तो दिक्कत है फिर। एक तरफा कोई भी चीज खतरनाक होता है मेरे भाई। C F I L D H L P E जो ओ टी, है ना। देखिए सी एफ आई एल है ना, तो भाई यहां पे देखो तीन से स्टार्ट हुआ, तीन तीन का गैप होते चला गया, है ना। तो सी डी एफ एफ की यहां पे या तो एफ आएगा, है ना। और छह और छह क्या हो गया, बारह। C is the right answer. पहले तीन था, तीन तीन का अंतर लिया, प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, फिर चार हुआ, फिर प्लस चार प्लस चार प्लस चार, फिर पांच हुआ, फिर प्लस पांच प्लस पांच, ठीक है। समझ में आ गई बात। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। ये तो देख के ही लग जाएगा, बिना मल्टीप्लीकेशन के पॉसिबल तो है नहीं, ठीक है। ये एडिशन तो पॉसिबल ही नहीं है।
देखिए चौहत्तर सौ पंद्रह ऑब्वियसली ये इंटू थ्री, तीन से गुना किया गया माइनस वन, ये इंटू चार माइनस वन है और ये इंटू सात माइनस वन है, है ना। तो भाई बासठ में क्या हो जाएगा, ये इंटू छः माइनस वन होगा या नहीं? तो सर बिल्कुल होगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा भाई, तीन सौ बहत्तर माइनस एक, तीन सौ इकहत्तर is the right answer A. तो ग्रोथ डिपेंड कर देता है कि भाई ये मल्टीप्लीकेशन होगा, एडिशन होगा, सब्ट्रैक्शन होगा। तो ध्यान किस पे देना, ग्रोथ पे देना है। D A C A B G I F F है ना, K N J J P Q O M है ना। आपको बताना कि भाई इस पर क्या आएगा, है ना, ठीक है। देखिए इसकी वैल्यू कितनी है भाई, चार, और ये कितना हो गया भाई सात, ग्यारह, सोलह। इधर ध्यान ही मत दो, है ना, ठीक है। चार तीन सात, चार ग्यारह, यही आपका बढ़ रहा है, ठीक है। फिर यहां भी देखिए पांच, पांच हो गया, फिर ये कितना बढ़ा भाई तीन, फिर ये कितना बढ़ा पांच, तो फिर कितना बढ़ेगा तीन बढ़ेगा, यानी ई से स्टार्ट होगा। चलिए फिर तीन के बाद कितना बढ़ेगा चार, आई, और फिर कितना बढ़ेगा पांच, E I N is the right answer, है ना। प्लस तीन, अल्टरनेट देख लो, पहले वाले में प्लस तीन बढ़ा है, फिर पांच बढ़ा है, समझ लो इसे ध्यान से, है ना। देखो डी से ई प्लस थ्री है, फिर बाद वाले में प्लस फाइव है मेरे भाई, फिर देखो ये प्लस थ्री है, फिर ये क्या है प्लस फाइव है, तो ये बी से क्या होगा प्लस थ्री ई आएगा। अब देखो जब तीन बढ़ रहा है तो फिर कितना बढ़ा है चार, तो यहाँ भी आई आ जाएगा, फिर कितना बढ़ेगा पांच, है ना। चलिए A one Z D four W G seven T, है ना। अगर देखा जाए ध्यान से तो सारे के सारे अपोजिट पेयर हैं, और ए और डी के बीच का जो है प्लस थ्री हो रहा है, ये भी प्लस थ्री हो रहा है, तो क्या हो जाएगा जे टेन और जे का अपोजिट क्या हो जाएगा Q. Option number C is the right answer. अगर पोजीशन याद रहेगा तो ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने में बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, और एक बार में देखते के साथ मारोगे, है ना।
ठीक है, चलिए ये आपका रिपीटेड सीरीज का क्वेश्चन है, A double B A double C, है ना। देखो ए डबल बी, ठीक है, A double C, A double B, A double C, A double B, A double C आएगा, है ना। तो ये देखो सी कर गया, यहां से ऐसे करके सॉल्व कर लीजिए, है ना। Sorry, A double B, A double C, फिर A double B, A double C, A double B, A double C, है ना। तो ऑप्शन आ जाएगा A C B C B, option number is C is the right answer मेरे भाई। एक एक तीन पाँच ग्यारह इक्कीस और एक तैतालीस, है ना। क्या देख के लग रहा है आपको, एडिशन सब्ट्रैक्शन, ठीक है। देखो इक्कीस है और ये क्या है भाई, तैतालीस है। तो अगर देखा जाए तो ये इंटू टू प्लस वन हो गया, ये इंटू टू माइनस वन, ये इंटू टू प्लस वन, ये into two minus one, into two plus one, into two minus one, है ना। तो नेक्स्ट जो आएगा वो क्या आ जाएगा, into two minus one, eighty five is the right answer. Eighty seven में दिया गया है कंफ्यूज करने के लिए इसको, है ना। चलिए two D three I four P, है ना। देखो डी की वैल्यू कितनी होती है, चार, ये दो लिखा हुआ है, नौ तीन सोलह चार, नहीं लग रहा वर्गमूल है सबका। चार का स्क्वायर रूट दो, नाइन का क्या हो गया तीन, सोलह, सोलह के बाद अल्फाबेट में एक ही आएगा पच्चीस, और पच्चीस का क्या हो जाएगा फाइव आई, है ना। तो ये आपके BSSC सीरीज के सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए थे। एक बार सारे के सारे क्वेश्चन को खुद से सॉल्व कर लेना, सॉल्यूशन आपके पास है, बिना सॉल्यूशन देखे सॉल्व कर लेना, ठीक है। समझ में आ गई बात? चलिए फिर आज के लिए इतना काफी है, मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद, खुदा हाफिज, जय हिंद।